दुनिया भर में सोशल मीडिया को आए करीब पंद्रह साल हो चुके हैं। इन डेढ़ दशक में एक पूरी नई पीढ़ी मोबाइल और इंटरनेट की दुनिया में शामिल हो चुकी है। बीते 10 साल में पैदा हुए बच्चों ने अपना होश संभालते ही सोशल मीडिया का दामन थाम लिया है। आज माता पिता अपने छोटे बच्चों के इंस्टाग्राम अकाउंट बनाकर उनकी फोटो शेयर करते हैं। वहीं 8 से 10 साल की उम्र के बच्चे अपना इंस्टाग्राम अकाउंट खुद ही हैंडल करते हैं। सोशल मीडिया की दुनिया में इतनी कच्ची उम्र में उतरना कई तरह के साइबर खतरों को पनपने में मदद करता है। आजकल सोशल मीडिया पर चाइल्ड पोर्नोग्राफी, ह्यूमन ट्रैफिकिंग और साइबर फ्रॉड काफ़ी आम हो चुके हैं। इसी को देखते हुए सरकार पर्सनल data protection bill में सख्त प्रावधान लाने की तैयारी कर रही है। अब ये क्या है? इस नए कानून में टीनेजर्स यानी 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए कई तरह के प्रावधान किए गए हैं। सूत्रों की माने तो बच्चों के इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर जैसे सोशल मीडिया अकाउंट बनाने पर बैन भी लगाया जा सकता है। इसके अलावा ऐप्स और वेबसाइट्स के इस्तेमाल के लिए माता-पिता की अनुमति को भी आवश्यक बनाने की तैयारी की जा रही है। बच्चों की उम्र की पुष्टि के लिए सोशल मीडिया अकाउंट को डिजी लॉकर से लिंक भी करने की तैयारी है। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि आखिर नए बिल में बच्चों के लिए कौन से नियम और लागू किए जाने वाले हैं और सरकार को इन्हें लाने की जरूरत आखिर क्यों पड़ रही है। सबसे पहले बताते हैं कि ये नियम हैं क्या और इनका क्या असर पड़ेगा। सबसे पहले नियम की बात करें तो बच्चे बिना अपने माता-पिता की इजाजत के सोशल मीडिया अकाउंट नहीं बना पाएंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि बच्चे किस नाम और अकाउंट से सोशल मीडिया पर मौजूद हैं उसकी जानकारी उनके माता-पिता को होगी। यहाँ सोशल मीडिया के साथ ही इंटरनेट के इस्तेमाल पर भी बंदिश होगी। बच्चे किसी भी वेबसाइट को एक्सेस नहीं कर पाएंगे। हालांकि बच्चों को एजुकेशन और ऑनलाइन एजुकेशन स्कॉलरशिप जैसी वेबसाइट और ऐप्स के इस्तेमाल की छूट होगी। वहीं सरकार की ओर से कुछ एजुकेशन वेबसाइट को स्टूडेंट data कलेक्ट करने की छूट दी जा सकती है। नए नियम में सिर्फ बच्चों के लिए नहीं बल्कि कंपनियों के लिए भी सख्ती के प्रावधान हैं। इसके तहत कोई भी टेक कंपनी बच्चों के data को एक्सेस नहीं कर पाएगी। कोई भी कंपनी बच्चों को टारगेट करने वाले विज्ञापन यानी एड्स नहीं दिखाएगी। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि सरकार बच्चों के वेरिफिकेशन के लिए किन दो तरीकों पर विचार कर रही है। बच्चों के वेरिफिकेशन के लिए या तो माता-पिता के डिजी लॉकर ऐप का इस्तेमाल होगा। इसके लिए माता-पिता को अपने डिजी लॉकर में बच्चों के विवरण को शामिल करना होगा या फिर इलेक्ट्रॉनिक टोकन प्रणाली का सहारा लिया जाएगा। इस टोकन प्रणाली में माता-पिता के पास पासवर्ड या फिर ओटीपी भेजकर इसका सत्यापन यानी कि वेरिफिकेशन किया जाएगा। अब ये जान लेते हैं कि बच्चों के लिए नए नियम क्यों लागू करने की जरूरत पड़ी। तो बच्चों में ऑनलाइन गेमिंग और वीडियो देखने की जो एक्टिविटीज़ हैं वो काफ़ी बढ़ती चली जा रही हैं। बच्चों का स्क्रीन टाइम तेज़ी से बढ़ा है, जिससे उनके मानसिक संतुलन पर कह लें या फिर दिमाग पर काफ़ी बुरा असर पड़ रहा है। बच्चे फिजिकल एक्टिविटी में नहीं शामिल होते, इससे बच्चों की याददाश्त कमज़ोर हो रही है। साथ ही एकाग्रता यानी कि कंसंट्रेशन में कमी आ रही है। वहीं कुछ रिपोर्ट में ऑनलाइन गेमिंग बच्चों के हिंसक होने की भी वजह बना हुआ है। सरकार का कानून बनाना अपनी जगह सही है, लेकिन अगर आपके बच्चे घर में भी सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं तो बेहतर होगा कि आप उन्हें ऐसा करने से रोकें या फिर आप उनकी सोशल मीडिया गतिविधियों पर नजर रखें।
ये आपको ही सुनिश्चित करना होगा। बच्चों को वित्तीय जानकारी या फिर अपनी कोई भी डिटेल सोशल मीडिया पर या किसी अनजान व्यक्ति से साझा ना करें, इसके लिए भी अपने बच्चों को आपको ही सिखाना होगा। तो इस तरह से इस वीडियो में इतना ही। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए देखते रहिए Money9.